नमस्कार दोस्तों, हर्षित दिवेदी एजुकेशन में आपका स्वागत है, मेरा नाम है विनीच सागर, डेली न्यूस अनालेसिस 30 मई 2022, आज के इंपोर्टन न्यूस कौन कौन साइट चेक करते हैं, वैसे आज मंडे दोस्तों न्यूस कम है, पांची इंपोर्टन न्यूस न्यूस है, फिर देखें, यूस इंडिया का टॉप ट्रेडिंग पार्टन बेंच चुका है, चाइना को सरपस करके, और देखें, नेपाल में 22 पासंजेस वाला एक स्मॉल पैसंजर एरप्लेइन, मिसिंग है, अनकनफॉर्म्ड रिपोर्ट्स यह कह रहा हैं दोस्तों, ए साउथ वेस्ट मनसून इंडियन सब कॉंडियन में हिट हो चुका है, तो बारिस की महीने आने वाला है दोस्तों, फिर नदी रिवर कॉंक्लेव 2022 में, फिनांस मिनिस्टर निर्मला सितारामंट जी ने कुछ इंपोर्टन पोइंच बोला है, सेन्डर गर्मन क्या-क्या-क्य सब्सक्राइब करेंगे, तो आगे जाने से पहले लक्षा पर लाइक का बटन, चानल को अब तक शेरान सब्सक्रीम नहीं किया हो, तो कर लीजिएगा, हमें सपोर्ट करने के लिए, आप चानल के मेंबर बन सकते हो, जोइन बटन के तुरू, और सूपर थैंक्स का भी ऑप सब्सक्राइब के साथ कुछ हुआ होगा, जिस चीज़ पर आपको बहुत गुसा आए होगा, आप नाराज होगा, तो जब उसे आपको और मिलते हैं, तो उस इंसरेंट की वजए से आपको एक ग्रट्ज फीलिंग होगा, समझ गया आप, ऐसे आपके साथ भी होता होगा, बहुत पहले आपके साथ किसी ने कुछ गलत किया होगा, जिस पज़े से आपको बहुत गुसा होगा, और वो जो फीलिंग है आपके मन के अंदर रहते हैं, ठीक है, तो ये जब बहुत सालों बात भी रहते हैं, उसे आप ग्रट्ज बोलते हो, समझ गया, शुरुआत करते करीब दो दिन पहले, Unique Identification Authority of India, UIDAI, जो बेंगलूरू में लोकेटड है, उन्होंने एक अडवेशरी इस्यू किया, उस अडवेशरी में ये का गया, do not share a photocopy of the document with entities such as hotels and cinema halls, owing to the possibility of misuse, देखिए, UIDAI ने ए बोला, आपको hotels and cinema halls में, identification के लिए आथर काड नहीं देना है, ये statement बिल्कुल contradictory है दोस्तों, पहले बोला था, आपका जो आथर डीटेल से वो बहुत protected है, उसका कभी misuse नहीं हो सकता, example में आपको बताऊं, 2018 में, UIDAI का former chief and telecom regulatory authority of India का chairman, आरश शामर साब ने, एक tweet किया था, उन्होंने अपना आथर नंबर publicly tweet किया, और बोला, इससे कि इसका misuse नहीं हो सकता, मैं खुद अपना आथर नंबर डिस्प्ले कर रहा हूं सब के लिए, मतलब उन्होंने 100% ये बोला था कि ये आथर नंबर का misuse कभी भी नहीं हो सकता है, इसके बाद भी कई सारे ऐसे notifications बगरा आया है, कि आथर नंबर का कभी भी misuse नहीं हो सकता, आप identification ये लिए दे सकते हो करके, पर अब ये बोल रहा है कि आपको photocopy of the document देना नहीं है, hotels में, cinema halls में, etc. मैं आपको बताओं, दोस्तों, दो दिन पहले मैं बेंगलोर में एक hotel में रहा था, मैंने खुद अपना आधर कार दिया था, और आब ये बोल रहा है, आधर आधर सुरी को withdraw कर रहा है, उन्होंने ये बोला, citizens should share their author details only with entities that have a user license from UIDAE, तो UIDAE से, जिन entities के पास user license है, उनी के साथ आपको author details share करना है, पर ये नहीं बोल रहा है, ये user license हम कैसे verify करेंगे, आगर कोई hotel वाला हमसे author card मांग रहा है, या फिर author card का copy मांग रहा है, तो उनके पास user license ह या नहीं UIDAE का, ये हमें कैसा पता चलेगा, confusion है आप देखी, ministry ने ये भी बोला है, author holders are advised to exercise normal prudence in using and sharing their author details, क्या होता है normal prudence, मतलब आपको careful रहना है, author details किसी के साथ share करने से पहले आपको careful रहना पड़ेगा, अब ये भी contradictory है, पहले बोला था, author details share करने से problem नहीं, अब बो मतलब हमें कैसे careful लेना है ये बताओ, clearly बताओ, किसको देना है, किसको नहीं देना है, ये सब clear नहीं है, इसलिए मैंने बोला, इसमें बहुत कुछ confusion है, ministry ने ये भी बोला है, अगर कोई organizations आपसे author card की copy मांग रहा है, तो आपको केवल masked author देना है, क्या होता है masked author, देखी, normally author card में 12 digits होता है, ये बात आपको पता है, masking an author number means replacing the first 8 digits with some characters like xxxxxxxxx, ये आपने देखा होगा दोस्तों, पहले बहला 8 digits hidden देगा, उधर के बहल xx आपको दिखाई देगा, तो इसको बोल तो इसको masked author, अगर आपको masked author download करना है, तो क्या करना है, देखी, आपको पहले ये website पर ज author card number type करना है, क्या प्चा एंदर करना है, फिर एक option देगा, do you want a mask author, उसको select करना है, आपके mobile में OTP आ जाएगा, OTP एंदर करो, आप download कर सकते हो, वैसे दोस्तों, देखा जाएगा तो Comptroller and Auditor General of India, बहुत पहले ये note किया था, कि UIDAI ये ensure नहीं किया है, जितने private frames हमारा author authentication करत है या नहीं, ऐसा है तो हमारी privacy तो risk में है, आप जाके ministry ये clear कर रहा है दोस्तों, जिन private entities के पास UIDAI का user license नहीं है, वो author card का details रख नहीं सकते, अगर unlicensed private entities like hotels, film halls, author card की copy मांगते हैं, या author details रखते हैं, ये often say under author act 2016, वैसे 2018 में Supreme Court, section 57 of the author act को unconstitutional declare किया था, क्या था section 57, it allowed private entities to collect citizens author details, देखे section 57 of the author act में private entities author details collect कर सकते थे, पर उसे Supreme Court ने unconstitutional declare किया था, ये judgment से फिर से confusion हो गया था, क्यूंकि काई सारे government subsidies and welfare schemes तो है दोस्तों, ये private banks के तुरूबी दैरा था, अब Supreme Court judgment के साब से, प्राइवेट entities author details यूज नहीं कर सकता था, इसलिए UIDAI ने ये clarify किया, कि private banks author card details यूज कर सकता है, beneficiaries को authenticate करने के लिए, कुछ महीने बाद, center author and other laws amendment ordinance लेके आया, which allowed banks and telecom operators to collect author details आशे proof of identity, तो देखिए, 2019 में ये law enact हो गया, ordinance के तुरू, जिससे banks and telecom operators आथा details यूज कर सकते हैं, आशे proof of identity, समझ गे? और एक issue हुआ था दोस्तों, जब COVID-19 vaccination program चल ला था, COVID portal के बार में आपको मालूम है, COVID portal के तुरू आप slot book करते थे, COVID portal में register करने से पहले, author card mandatorly मांग रहा था, तो उसके against भी Supreme Court में एक plea file हुआ था, फिर government ने Supreme Court को इंफर्म किया, author was not mandatory for registration on the vaccination portal COVID, तो देखें, दोस्तों, कहने का मतलब यह है, यह author का details regarding या, फिर author number privacy के regarding, काफी सारे issues अलड़ी हो चुका है, अभी भी confusion prevailing है, तो दोस्तों, that's it, I hope आपको समझ में आए होगा, पूरा issue क्या है, देखें, यह issue अभी चलता रहेगा, इसके regarding काफी सारे clarifications और आना बागी है, जैसे कि कुछ confusion से उसे दूर करना ही पड़ेगा, government को, साथ-साथ में Unique Identification Authority of India, UIDAI के बारे में भी कुछ basic details, यह basically एक statutory authority है, दोस्तों, 12 July 2016 को establish हुआ था, by the government of India, under the jurisdiction of Ministry of Electronics and Information Technology, following the provisions of Arthur Act 2016, 60, तो देखें, Ministry of Electronics and Information Technology के अंडर यह काम करते हैं, आथार एक 2016 के provisions को implement करते हैं, UIDAI हमें 12-digit Unique Identification Number या फिर आथार नंबर देथे हैं, to all the residents of India, ठीक है, Now, UIDAI was initially set up by the government of India in January 2009, सबसे पहली बार यह 2009 में set up हुआ था दोस्तों, by the government of India, as an attached office under the ages of Planning Commission, तब तो नीटी आई नहीं था, Planning Commission था, तो Planning Commission का एक attached office करके, सबसे पहली बार UIDAI को set up किया गया था, ठीक है, आसे statutory authority से established किया, 2016 में यह अब ध्यान दीजेगा, तो General Studies Paper 2, Government Policies and Interventions and Issues Related to its Implementation में, यह नुस आपको कामा आएगा, अगला है, प्रोजेक्स वर्थ, रुपीस 1.34 लाग क्रोर, तु बूस्ट नॉर्थीस्ट कनेक्टिविटी, देखे, नदी कॉंक्लेव चल रहे दोस्तों, नदी का फूल फॉर्म क्या है, Natural Allies in Development and Interdependence, यह दो-तीन दिनों से चल रहा है, दो दिन पहले, हर्शिस सार ने इस कॉंक्लेव में, हमारा External Affairs Minister जैशंगर साहब ने भी कुछ important points बोले थे, उसके बार में डिसकस किया था, अब Union Finance Minister निर्मला सितारामन जी ने कुछ कहा है, उन्होंने कहा है, अगर आपसे ऐसा question पूछ लिया जाएगा कि North Eastern region के development के लिए, Central Government क्या क्या कर रहा है, क्या क्या developmental activities planned है, तो इसमें आप कुछ important points बता सकते हो, जैसे कि मैं आपको बताऊंगा, गर्मन का क्या क्या infrastructural projects चल रहा है, North Eastern region में, वैसे नदी कॉंगले के बार में बता देता हूं दोस्तों, नदी का मतलब होता है river, यह बात आपको पता है, यह basically एक ऐसा initiative है, to articulate and activate a collective vision of sub-regional cooperation in Bay of Bengal region and with South East Asia, basically हमारा Bay of Bengal region और South East Station countries के साथ, एक cooperation maintain करना है का एक initiative आप बोल सकते हैं दोस्तों, तो नदी initiative में, हिमालियास के south में, basically Ganga and Brahmaputra river से, South East Station countries में जो मेकोंग river है, उथर तक के area को एक common area मानता है, उनका कहना यह है, Ganga, Brahmaputra, मेकोंग river basin में common challenges से, तो हमें political bodies को अलग रखते हुए, एक साथ cooperate करना है, तो चलिए देखते हैं दोस्तों, कौन-कौन से projects अलड़ी संदर government की तरफ से implement हो चुका है, कौन-कौन से under construction है, और कौन-कौन सा planned है, तो Finance Commission ने यह बोला है, अलड़ी 20 railway projects चल रहे हैं दोस्तों, वर्थ 74,000 क्रोर for 2011 किलोमेटर, जो North Eastern region में spread है, इसके अलाबा, 4000 किलोमेटर ओफ roads in the region डवलप हो रहें दोस्तों, अटे टोटल कोस्ट ओफ 58,000 क्रोर, और 15 ongoing air connectivity projects भी चल लाएं नौर्थ इस में, कोस्टिंग अरोन 2,200 क्रोर, However, Finance Minister ने यह नहीं बताया, यह कब complete होगा, वैसे उन्होंने यह भी काया है दोस्तों, जितना इंडो बंगलादेश प्रोटोकोल रूट्स है न, उससे increase करेंगे, क्या होते हैं दोस्तों, इंडिया बंगलादेश प्रोटोकोल रूट्स, यह बेसिकली, इंडिया बंगलादेश के बीच में, इन्लाइन वाटर ट्रांसिट एंड ट्रेड रूट है, जिसमें, इन्लाइन विसल्स ऑफ वन कंट्री, यह मैप देखें दोस्तों, यह आपको वस्ट बंगल दिख रहा है, यह आपको कुछ सामान लेके जाना है, आपको इस तरह घुनके जाना पड़ेगा, यह की नहीं, तो अगर बंगलादेश से हमें ट्रांसिट अलोग करेंगे, तो आपहरे लिए इसी हो जाएगा न, वैसे बंगलादेश में बहुत सारे रिवर्स भी है, तो रिवर के थरू कनेक्टिविटी बनाएंगे, तो आसान हो जाएगा, तो इसके लिए इंडिया बंगलादेश प्रोटोकल रूट्स बनाया है, एक्सिस्टिंग प्रोटोकल रूट्स कौन कौन सा है, कलकता, पांडू, कलकता, देखें कलकता इधर है, पांडू आपको इधर दिख रहा है, ये रट लेंट वज़े से दिखने रहा है, देखें, ये कलकता है, पांडू है, फिर वापिस कलकता, इस तरह कलकता, करीम गज़, कलकता, इधर आपको करीम गज़ दिख रहा है, फिर राजशाही धूरिया राजशाही पांडू करीम गंच पांडू यह सब एक्सिस्टिंग प्रोटोकोल रूट से इसे इंक्रीस करेंगे यह बताया जा रहा है ओलडी दोस्तों नाविगाबिल्टी को इंप्रूव करने के लिए आई बीपी रूट्स का दो स्ट्रेच का डेवलप्मेंट चल रहा है सिराज गंच धाइकोवा और अशू गंच जाकी गंच और इसका प्रोजेक्ट कोस्ट है 305.84 क्रोर और यह 80-20 शेर बेसिस में फंडिंग चलना है 80% इंडिया को देना है 20% बंगलादेश को देना है उसक कोस्ट अब ट्रावल है उससे कंसिडरबली हम रिद्यूस कर सकते हैं यह मैंने आपको इधर मैप में दिखाया था कैसे हम रिद्यूस कर सकता है करके नौ गर्मेंट इस फॉर्धर देवलपिंग नाश्ल वाटरवेस वन अन गैंगस नाश्ल वाटरवेस टू अन ब्रह्मपुत्रा अन नाश्ल वाटरवेस 16 अन बैर्रिक ठीक है नौ एंटेर एरिया बिट्वीन सदिया अन धूबरीन आसाम एलों माइटी ब्रह्मपुत्र रिवर वाज बिंग डेवलप फॉर इंप्रूट कर्नेक्टिविटी तो सदिया अन धूबरीन आसाम एरिया में जो वाटरवेस है उसको भी डेवलप किया जा रहा है और मल्टी मोडल हब और भ्रह्मपुत्रा इन कुवाहती इस बिंग डेवलप इस इंक्लूट से शिप रिपेरिंग पॉर्ट पांडू फॉर टूरिस्ट जटी लवन फोर्टिंग टर्मिनल्स एसा प्लांडे दोस्तों देखिए पांडू पॉर्ट में एक बहुत बड़ा हब हब बनाएगा मल्टी मोडल हब हब मतलब उसमें काफी सारे सर्वीसस रहेंगे जैसे कि शिप को अगर रिपेर करना इसके लिए पॉर्ट रहेगा टूरिस्ट को आना तो जटीज रहेंगे और फ्लोटिंग टर्मिनल्स भी रहेंगे और एक इस चेन वाटर वेस सब्सक्राइब कर रहें दोस्तों जो पावर ट्रांस्विशन के ऊपर फॉकस्ट है डिस्ट्रिबूशन के ऊपर मोबेल नेट्वर्क्स फोजी ब्रॉडबैंड करनेक्टिविटी एक्सर एक्सर तो यह सारे पॉइंट्स अब ध्यान दीजेगा दोस्तों आप पोइंवेस स्यूदर में कर सकते हैं अपके आंसर में गाफिंड नॉर्थ इस्टेट रिजन के लिए क्या क् सब्सक्राइब करके द्शी जन्हाइब करें गर्मन पोर्लीक्ति इंदिए शाम फॉन से प्लिकान अगला है छ personnशुन जिंशन इपको मनसुन आ चुका है नॉर्मली जून एको आता है दोस्तों इस साल तीन दिन पहले ही आया है इंडियन सब कोर्डिनन में सबसे पहले हिट करता है केरला स्टेट को तो इंडिया इसके लिए कुछ क्राइटीरियास फुल्फिल करना पड़ता है जैसे की स्ट्रेंग्ट ओफ वेस्टरली विंग्स देखे आपको पता ही होगा नॉमली इस्टरलीज होता है अब टेंपरेचर डिफरेंट्स के वज़े से इस्टरलीज वेस्टरलीज बन जाता है और इंडिय जाते हैं कि पिछले दो तीन हफते से कहला के ऊपर बारिस तो हो रहा है और कुछ कारण से कही डिप्रेशन फॉर्म होगा ता उस वज़े से अब तो सौथ मान्सून भी आ है बारिस तो कंटिनू रहेगा तो एक कंसिस्टन एमोंड और रहीं बहोना चाहीं ठीक है तो यह सारे important criteria से दोस्तों IMD को official declaration of southwest monsoon का onset declare करनी के लिए वैसे दोस्तों केरला में बारिश देने के बाद southwest monsoon आगे advance होता है तो अगले 3-4 दिन में advance होगा ऐसा IMD ने बोला है और केरला में 9 districts में LO alert भी डिक्लेर किया है क्या होते दोस्तों LO alert देखे बारिश के टाइम पर IMD जो है warning देता है एक होता है red alert red alert मतलब बहुत ज्यादा बारिश होगा dangerous situation है फिर होता है orange alert मतलब थोड़ा बहुत cautious रहना पड़ेगा finally yellow alert ठीक है तो यह 3 alert देते हैं इसके साब से जो disaster response टीम अगरा है वो prepare होते है यह 3 alerts के बाद और एक alert है दोस्तों green alert green alert का मतलब no action needed वैसे यह देखें दोस्तों basic level में message 4 different colors में आता है green मतलब no action needed yellow मतलब watch and stay updated आपको observe करना पड़ेगा जितने weather forecasting agency से उनके instructions का है उसके लिए आपको wait करना पड़ेगा orange be prepared red मतलब take action समझगे आप दोस्तों what causes the Indian month वैसे आप सबको पता होगा और एक बार में briefly बता देता हूँ March April May महिनों में सबसे ज़्यदा धूप का रहता है Tropic of Cancer के उपर होता है क्योंगी sun की जो race से directly Tropic of Cancer के उपर पड़ता है ठीक है और यह जो Tropic of Cancer है हमारा Indian subcontinent के उपर से पास होता है यह बात भी आपको पता होगा टोटल शायद 8 states के तुरू Tropic of Cancer पास होता है Now Tropic of Cancer में डारेक्ट धूप पड़ने की वज़े से उस region काफी गरम हो जाएगा ठीक है अब गरम होने की वज़े से क्या होगा दोस्तों इस region में एक low pressure form होगा अब low pressure form होने की वज़े से winds को यह attract करेगा क्योंकि winds हमेशा high pressure से low pressure की और flow होता है Now Easterlies के वारे में आपने सुना होगा Easterlies जो है West से East की तरफ flow होता है यह trade winds भी बहुते हैं trade winds हमेशा flow होता है अब Indian subcoordinate में यह low pressure create होने की वज़े से यह जो easterly से दोस्तों यह deflect होके इस तरफ बहने लगता है क्योंकि देखे इधर इतना बड़ा low pressure जो form हो गया तो trade winds जो है वो deflect होके इस तरफ चले जाता है अब Indian ocean के ओपर से जाने की वज़े से क्या होगा इसमें moisture होगा अब यह motion-laden winds जो है दोस्तों western guts में heat होगा western guts में heat होने के वज़े से क्या होगा इधर oeographic rainfall मिल जाएगा basically यह जो air है यह ओपर की तरफ जाएगा फिर condensed होगा cloud swarm होगा और नीचे बारिश मिल जाएगा तो general studies paper 3 important geographical phenomenon में यह उसाब को काम आएगा अब आपके लिए question है दोस्तों यह previous year question है UPC prelims में पूछा था इस question का answer बताने की कोशिश कीजिए video post करके अगला है US surpasses China as India's biggest trading partner in financial year 2022 at 119.42 billion dollars सबसे पिल आपको बताओं दोस्तों कल हर्षी साने एक video upload किया था US surpasses China and Indian trade करके यह video आप देख लिजएगा वैसे इसमें जो important points है और एक बार में आपको बता देता हूँ 2013-14 financial year से 2017-18 financial year तक इंडिया का largest trading partner China था उससे पहले इंडिया का largest trading partner United Arab Emirates था अब 2021-22 में इंडिया का largest trading partner बन गया कोन United States of America second कोन है चाइन, third कोन है United Arab Emirates इसके बाद साओधी अरेबिया, इराक और सिंगपूर Now, Ministry of Commerce का data के साब से 2021-22 में bilateral trade between US and India 119.42 billion dollar पहुँच चुका है और 2020-21 financial year में ये केवल 80.51 billion dollar था Now, US के लिए जो export से इंडिया से वो इस financial year में, sorry 2021-22 financial year में 76.11 billion dollar था 2022 financial year में बन गया 43.31 billion dollar तो basically imports भी increase हुआ है, exports भी increase हुआ है चाइना के comparison में देखिए, चाइना का जो two-way commerce है basically exports और imports मिला कर 115.42 billion dollar है दोस्तों 2021-22 financial year में और पिछले साल वो 86.4 billion dollar था, तो करीब 4 billion dollar का increase है दोस्तों two-way commerce में चाइना और US के बीच में ठीक है, तो ये समझ लीजेगा अब इंडिया का top trading partner United States of America है Now, trade experts का कहना यह है दोस्तों, ये जो trend of increasing bilateral trade between US and India है ये आने वाले time पर और increase होगा, क्योंगी New Delhi and Washington के बीच में जो economic ties है, वो further strengthen होते हुए नजर आ रहा है वैसे major export items कौन-कौन से है दोस्तों, जो इंडिया से US में export होता है, this is very important petroleum polished diamonds, ये क्या होते है दोस्तों, petroleum polished diamonds, देखे, Gulf of Mexico में एक टेप का diamond formation होता है, ये crude oil से form होता है ऐसे जो crude oil से diamonds form होता है न दोस्तों, इसे petroleum diamonds बोलते हैं, तो ये हम export करते हैं, इधर से, कहां पर, US की तरफ, मतलब ये जो diamonds crude form हमें हमारे पास आते हैं, हम इसे polish करके बेजते हैं pharmaceutical products बेजते हैं, jewelry, lights, oils and petroleum, frozen shrimp, made ups, etc. मैं जब imports क्या कहा है दोस्तों, petroleum हम import करते हैं, rough diamonds करते हैं, liquefied natural gas करते हैं, gold करते हैं, coal, western scrap, almonds, etc. ठीक है and America is one of the countries with which India has a trade surplus, बहुत अच्छी बात हैं दोस्तों, America जैसे country के साथ India का trade surplus है, मतलब export ज्याता है, import कम है, ठीक है 2021-22 financial year में, India had a trade surplus of 32.8 billion dollars with US, 32.8 billion dollar दोस्तों, छोटी-मोटी amount नहीं है, इतना amount का trade surplus है, अमेरिका के साथ India का, तो general studies paper 3, Indian economy में यह नूस आपको काम आएगा, final news, flight with 22 passengers goes missing after takeoff in Nepal, देखिए इस news से रिगार्ड़ी एक वीडियो अलड़ी अप्लोड़े चानल पर, आजी सुबा अप्लोड हुआ है, नेपाल तारा airplane crash करके search करके देखिएगा, आपको यह detailed video मिल जाएगा, वैसे वीडियो में मैंने recent aircraft accidents के बारे में भी बताया है दोस्तों, ठीक है, वैसे briefly म आपको बता देता हूँ हुआ क्या था, नेपाल में पोखारा करके टूरिस सिटी है, उधर से जॉमसम करके एक टूरिस सिटी में जाने वाला एक स्मॉल पैसंजर एरक्राफ्ट, जिसमें 22 पैसंजेस थे, वो मिस हो चुका है दोस्तों, अनकंफिर्म्ड रिपोर्ट्स यह करा है, यह एरकाफ्ट क्राश हो चुका है धोलगिरी एरिया में, धोलगिरी एक माउंटे दोस्तों, सबंध लाजस माउंटे ने दुनिया का, वैसे यह सब के बारे में इन डीटेल इंफोर्मेशन आपको यह वीडियो में मिल जाएगा, माउंट धोलगिरी के बारे में, अक्सिरेंट के बारे में, ठीक है, तो नेपाली आर्मी मेजर जेनरल बाबरम स्रेष्ठा ने यह बोला है, दा प्लेइन वास पोटट इन ए स्टेट ऑफ बर्निंग अर लनिंग चोगला अन अपर एडिया ओफ लरी कोटा इन तजांग रूरल मुलिसिपालिटी टू इन मस आई हैं दोस्तों, और एक unfortunate बात यह हैं दोस्तों, यह 22 passengers में से 4 Indian nationals है, 2 Germans से, 13 Nepali passengers से, और 3 member Nepali crew भी है, ठीक है, so general studies paper 3, disaster में इन उस आपको काम हैगा, तो दोस्तों that's end of it, I hope आपको वीडियो informative लगाओगा, डक्चे की PDF as usual आपको टेलिग्राम चनल में मिल जाएगा, जिसक वेगा ओगा लेखंगा, पीज केटि की